हेलो दोस्तों, आज हम ब्रेकफास्ट और टिफ़िन बॉक्स के लिए बना रहे हैं नमकीन चावल। इसे हम तहरी भी बोलते हैं और वेजिटेबल राइस भी बोलते हैं। तो पहले हम कुकर में तेल या घी डालेंगे और जब गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच इसमें हम जीरा डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज और हरा मिर्च। प्याज को हमें थोड़ा सा भून लेना है, इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ़ प्याज को हमें थोड़ा सा भून लेना है। ये नमकीन चावल खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और इसमें ग्रीन वेजिटेबल डाला रहता है तो ये हेल्दी भी है और बहुत ही टेस्टी भी बनेगा। तो प्याज जो है थोड़ा सा इसका कलर जो है चेंज हो गया है, ये आप देख सकते हैं, इसका कलर थोड़ा चेंज कर लेना है। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आलू। तो टमाटर हम पहले नहीं डालेंगे, पहले हम आलू डाल लेंगे और आलू को डाल करके थोड़ा सा इसे हम भून लेंगे ताकि आलू जो है थोड़ा क्रिस्पी हो जाए। और पहले अगर हम टमाटर डाल देते तो आलू जो है वो अच्छे से भूनता नहीं। और दूसरे साइड हम एक पैन को गरम करेंगे, इसमें हमें भूनना है गोभी। तो अगर हम गोभी को कुकर में डाल देंगे तो गोभी अच्छे से भून नहीं पाएगा, तो इसीलिए हम अलग से पैन में गोभी को भून लेंगे। जब भी हमें सुबह में बच्चों के लिए लंच बनाना रहता है तो टेंशन लगा रहता है कि बच्चों को क्या बना कर के दे कि बच्चे अच्छे से खा पाएँ और हेल्दी भी रहे। तो कुछ ना कुछ चेंज करके देना ही पड़ता है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा कटोरी मटर, ये हरा मटर है। तो इस समय मटर का सीज़न चल रहा है और हर जो सब्ज़ी है ग्रीन वेजिटेबल अच्छे से मिल जाता है। कई तरह के सब्जियों को हम डाल करके इस चावल को बना सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो एक टमाटर को हम बारीक चॉप कर लिए हैं, इसे डाल देंगे और इसे भी अब आलू के साथ हम भून लेंगे। तो आलू और टमाटर अच्छे से भून गए हैं तो अब हम इसी में गोभी डाल देंगे। गोभी जो अलग से फ्राई किए हैं, इसे हम डाल देंगे। इस तरीके से वेजिटेबल राइस बना करके आप ऑफ़िस के लिए भी लंच में बना करके दे सकते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसमें अलग से सब्ज़ी बनाना नहीं पड़ेगा, अलग से सब्ज़ी या कोई भी चीज़ रखना नहीं पड़ेगा। सब्ज़ी जब अच्छे से भून जाएगा तब हम इसमें अब मसाले डालेंगे। तो मसाले में हमें बेसिक मसाला ही डालना है। एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर और जीरा पाउडर डालेंगे, एक चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। बस इतना ही मसाला हमें डालना है और मसाले को अच्छे से भून लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये कूटा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट है, तो मसाले के साथ भी इसे भी डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
थोड़ा सा पानी डालकर हम मसाले को भूनेंगे ताकि मसाले जले ना और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और नमक को हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही लाजवाब नमकीन चावल बनता है। ये देखिए, और जब तक मसाला भून रहा है तब तक हम चावल को धो लेंगे। और अब हम इसमें चावल डाल देंगे। और चावल डाल करके अच्छे से इसे सब्ज़ी के साथ मिक्स कर लेंगे। और चावल जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें पानी डालेंगे। तो ये देखिए चावल अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। अगर आप एक कप चावल लिए हैं तो इसमें ढाई कप पानी डालें। ऐसे तो दो कप पानी डलता है, लेकिन ढाई कप इसलिए डाला जाएगा ताकि इसमें सब्ज़ी भी है। तो एक कप पानी के लिए आप, एक कप चावल के लिए, सॉरी, एक कप चावल के लिए आप इसमें ढाई कप पानी डालें और चावल को अच्छे से मिक्स कर लें। और अब हम इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे, इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और एक चम्मच हम इसमें घी डालेंगे, इससे तहरी का जो टेस्ट है नमकीन चावल का वो बढ़ जाता है। और अब हम कुकर का ढक्कन बंद करके इसमें एक सीटी लगवा लेंगे। एक सीटी लगने के बाद गैस को हम बंद कर देंगे और कुकर का प्रेशर निकलने के बाद अब हम इसे खोल लेते हैं। और ये देखिए बहुत ही लाजवाब नमकीन चावल बना है। तो ये है हमारा नमकीन चावल। आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, डिनर में बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बना सकते हैं, कभी भी इसे आप बना करके खा सकते हैं। ये देखिए नमकीन चावल बहुत ही स्वादिष्ट बना है। और अब हम इसे लंच बॉक्स के लिए रख दे रहे हैं। और इस टाइम दोपहर का टाइम है तो मैं बैठकर यहाँ पे साग तोड़ रही हूँ। मार्केट से साग खरीद कर आया है, तो ये बथुआ और सरसों का साग है, तो इसी को मैं साफ़ कर रही हूँ। और साग को साफ़ करने में बहुत ही टाइम लग जाता है। और ग्रीन वेजिटेबल है तो इसे भी धोना है, तो पहले मैं साग को तोड़ लेती हूँ, उसके बाद से सब्जी को भी धो लूँगी। और इस टाइम अब हो रहा है शाम। शाम के टाइम मैं आई हूँ छत पे कपड़ा उठाने के लिए। कपड़ा मैं डाली हूँ तो उसी को उठाने के लिए आई हूँ।
सर्दी के मौसम में कब सुबह से शाम हो जा रही है पता ही नहीं चल रहा है। काम करते करते टाइम बीत जा रहा है और काम भी पूरा नहीं हो पाता है। और कपड़ा उठाने के बाद थोड़ी देर मैं छत पे टहली, और ताकि शाम को मैं जब भी छत पे आती हूँ तो थोड़ा देर टहल लेती हूँ शाम के टाइम आ कर के।
नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। और मैं इस टाइम हूँ छत पे, शाम का टाइम है, छत पे आई हूँ टहलने के लिए। तो यहाँ पर मैं गमले में पानी डाली हूँ, ये देखिए, ये है गमला। तो लगभग एक ज़्यादा दिन से ही पड़ा हुआ है मेरा पौधा। हम लोग गांव चले गए थे तो मेरा पौधा सारा सूख गया था, तो इसीलिए हम लोग छोड़ दिए थे, इसमें पौधा अभी नहीं लगाए हैं। तो ज़्यादा ही दिन से ये पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर मैं कुछ पौधा खरीद के रखी हूँ, ये देखिए, ये जो है कुछ पौधा खरीद करके मैं रखी हूँ यहाँ पे। ये फूल का है, ये देखिए, ये मैरीगोल्ड है और इसमें तीन फूल भी फुलाया हुआ है। और ये है कासुला का पौधा, ये सो वाला है। और ये भी मैरीगोल्ड है, ये भी अभी फूला नहीं है। और ये पता नहीं कौन सा फूल है, इसका मुझे नाम पता नहीं है। और ये है गुलाब का फूल है और ये है अड़हुल का फूल है ये, ये देखिए। तो अभी भी, अभी इस पे फूल नहीं आया है। और तीन पौधा जो है वो मैरीगोल्ड का है। तो ठंड के मौसम में मैरीगोल्ड अच्छा फूल निकलता है, मैरीगोल्ड से अच्छा फूल आता है। तो यहाँ पर मैं गमले में जो है पानी डाल दी हूँ ताकि इसमें का मिट्टी जो है अच्छे से फूल जाएगा, तो निकालने में आसान हो जाएगा। और ये ज़्यादा दिन से रखा हुआ है तो मिट्टी इसमें का जो है वो सूख गया है, तो निकालना नहीं बन रहा है, तो इसीलिए मैं इसमें पानी डाल करके अभी छोड़ दी हूँ फ़िलहाल के लिए। और कल या परसों मैं पौधा को लगा दूँगी। तो थोड़ा सा बच्चों का इंतज़ार कर रही हूँ ताकि संडे को छुट्टी होगा तो बच्चों लोग के साथ मिलकर ही मैं पौधा लगा लूँगी, थोड़ा सा मुझे भी हेल्प मिल जाएगा। तो इसीलिए अभी मैं लगा नहीं पा रही हूँ। मुझे पौधा लगाना बहुत ही अच्छा लगता है।
तो हम लोग जब गाँव चले जाते हैं तो सूख जाता है, कोई पानी डालने वाला रहता नहीं है तो सूख जाता है। तो इसी वजह से मैं पौधा नहीं लगा पाई। तो ज़्यादा दिन हो गया पौधा लगाए हुए, लेकिन मेरे पास गमला बहुत सारा पड़ा हुआ है तो सोची कि लगा देती हूँ। अच्छा भी लगेगा और पौधा का पौधा भी लग जाएगा। और ये देखिए पूरा मेरे छत का व्यू, चारों तरफ़ बच्चे जो है कागज़ फाड़ करके फैलाए हैं। तो छत पे भी झाड़ू लगाना है, लेकिन अभी आज नहीं लगा पाई। कल शाम को मैं झाड़ू लगाऊँगी। सुबह में तो टाइम मिल ही नहीं पाता है, तो कल शाम को मैं झाड़ू लगाऊँगी। और सोच रही हूँ कि कल ही मैं पौधा भी अपना लगा दूँ। तो देखिए कल या परसों पौधा को लगा भी दूँगी। और ये देखिए मेरे छत का व्यू, और वहाँ पर है मेरी तुलसी माता। और देखिए, और तुलसी माता को भी मैं छत पे ही उठा लाई हूँ। नीचे थोड़ा भी धूप नहीं लग रहा है, ठंड का मौसम है तो धूप नहीं लग रहा है नीचे, तो मेरी तुलसी माता सूख रही हैं, तो इसीलिए मैं छत पे उठा लाई हूँ कि थोड़ा बहुत अगर धूप निकलेगा तो छत पे लगेगा। और वहाँ पर मैं रखी हूँ एक चौकी, वो देखिए वहाँ पर एक चौकी है। तो यहाँ पर हम लोग ठंड के, जब ठंड पड़ता है, हल्का जब धूप निकलता है तो यहीं पर आकर हम लोग बैठते हैं चौकी पे। तो इसीलिए मैं यहाँ पर एक चौकी रखी हूँ कि ठंड में आकर के यहाँ बैठा जाएगा, या गर्मी के भी मौसम में जब लाइट वगैरह कट जाता है तो आकर के हम लोग बैठते हैं। तो अब शाम हो गया है और हम चल रहे हैं नीचे। और इस टाइम अब दिया बाती का टाइम हो रहा है, शाम हो गया है तो दीपक भी जलाना है, तो चल रही हूँ नीचे। और ये अंधेरा अंधेरा हो गया।